Why should we learn English and how can we learn English? हमें English क्यों सीखनी चाहिए और हम English कैसे सीख सकते हैं? आज की इस वीडियो के अंदर हम इन दो सवालों पर डिस्कस करेंगे। आपको अपने पेरेंट्स को इम्प्रेस करना है, स्पीक इन English. आपको अपने रिश्तेदारों को इम्प्रेस करना है, स्पीक इन English. अपने बॉस को, अपने टीचर को, अपने क्लासमेट को, अपने फ्रेंड्स को इम्प्रेस करना है, स्पीक इन English. अपनी बेगम को इम्प्रेस करना है, बच्चों को इम्प्रेस करना है, speak in English. So English language का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है हमारे करियर के अंदर, हमारे एजुकेशन सिस्टम के अंदर, हमारे इंटरटेनमेंट के अंदर as well. Let's begin, shall we? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है TeacherHadid और मेरा ताल्लुक टीचिंग से है। जिस सोसाइटी के अंदर हम रहते हैं वहाँ पे English लैंग्वेज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। पाकिस्तान के अंदर English लैंग्वेज सिर्फ एक लैंग्वेज नहीं है। पाकिस्तान के अंदर English लैंग्वेज एक पूरा का पूरा एंटायर बिलीफ सिस्टम है। आपका एजुकेशन सिस्टम, आपका जॉब, आपका करियर, इवन एंटरटेनमेंट के अंदर भी English लैंग्वेज का बहुत बड़ा हाथ है। मिसाल के तौर पे आपको कोई अच्छी मूवी देखनी है, सिनेमा के अंदर थ्री डी मूवी पाँच सौ हज़ार रुपये खर्च करके, ऑब्वियसली मूवी English के अंदर होगी, आपको English लैंग्वेज नहीं आती, आप वो मूवी एंजॉय भी नहीं ठीक से कर सकते। कोई अच्छा टीवी सीरियल देखना है जो जिसके बारे में सब जगह फेसबुक पर बातें हो रही हैं, जो बहुत ही कोई एक्शन और थ्रिलिंग टीवी सीरियल है, ऑब्वियसली वो English में होगा और आपको उसको एंजॉय करने के लिए थोड़ी बहुत अच्छी English होनी चाहिए आपके पास। इसके अलावा अगर आपको कोई अच्छी जॉब चाहिए, आप इंटरव्यू के अंदर बहुत अच्छा परफॉर्म करना चाहते हो, important factor is English language. आपको बहुत जल्दी अच्छा सा प्रमोशन चाहिए, English लैंग्वेज। कोई अच्छी जॉब चाहिए, English लैंग्वेज इज़ कंपलसरी। आप अपने टीचर से, यूनिवर्सिटी के अंदर टीचर से अच्छा इंटरेक्ट करना चाहते हो, टीचर को इंप्रेस करना चाहते हो, English लैंग्वेज इज़ कंपलसरी। आप टीचर से English में बात करोगे, टीचर को और ज़्यादा अच्छा लगता है आपसे बात करने में, राइट? इवन आप जीनियस हो, अगर आपकी English इतनी अच्छी नहीं है, टीचर आपको इतना लिव भी नहीं कराते यूनिवर्सिटी के अंदर। ऑन दी अदर हैंड, आप कोई अच्छी बुक पढ़ना चाहते हो, आपको कोई टारगेट मिला है किसी टॉपिक के बारे में, आपको रिसर्च करनी है, वो सारी की सारी रिसर्च आपको मिलेगी English के अंदर। इवन ये कि आप अपने रिश्तेदारों में बैठे हुए हो, आपको उनको इम्प्रेस करना है, you have to speak in English. और मज़े की बात पता है क्या, हमारा पूरा का पूरा एजुकेशन सिस्टम 90% ऑफ द टाइम English लैंग्वेज पे ही डिपेंड कर रहा होता है। आप मॉन्टेसरी से उठा के मास्टर्स तक, पीएचडी तक देख लो, सबसे जो की एलिमेंट होता है उसके अंदर English लैंग्वेज होता है। अगर आपकी English थोड़ी बहुत अच्छी है तो आपको किसी चीज़ को मेमोराइज नहीं करना पड़ता, आप इजीली कॉन्सेप्ट को समझ के अपनी वर्डिंग्स में उसको लिख सकते हो। So the point I am trying to make is, English language अगर आपको नहीं आती तो पाकिस्तान के अंदर ऐसी बेशुमार अपॉर्चुनिटीज़ हैं जिनके दरवाजे आपके लिए बंद हो जाएंगे। तो English लैंग्वेज पाकिस्तान के अंदर एक कंपलसरी चीज़ है।
वैसे तो ये बात सही है कि ऐसा नेशन हमें अपनी नेशनल लैंग्वेज को, अपनी मदर टंग को, उर्दू लैंग्वेज को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करना चाहिए, हमें उसको ज़्यादा प्रमोट करना चाहिए स्कूल्स के अंदर, जॉब्स के अंदर, सब जगह। लेकिन आई थिंक अब इस बात के लिए बहुत देर हो चुकी है। अक्सर स्टूडेंट्स मुझे एग्जांपल देते हैं कि सर चाइना के अंदर जो है चाइनीज़ लैंग्वेज को ज़्यादा प्रमोट किया जाता है, जापान के अंदर जापानीज़ लैंग्वेज को प्रमोट किया जाता है। But the point is you are not in China और जापान, you are in Pakistan. यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज को ही प्रमोट किया जाता है। तो अगर आपको बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ को अवेल करना है, अगर आप माशरे में पढ़े लिखे तसव्वुर करवाना चाहते हो अपने आप को, तो आपको अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना पड़ेगा। It is what it is, we can not change it, we just have to accept the fact. Now let's discuss कि आप अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कर कैसे सकते हो। आपके पास बहुत सारे तरीके होते हैं, जैसे कि आप एक लैंग्वेज सेंटर के अंदर चले जाओ, वहाँ पे आप अपनी इंग्लिश को इंप्रूव कर सकते हो। लेकिन वहाँ पे प्रॉब्लम ये होता है कि जब तक आप लैंग्वेज सेंटर के अंदर होते हो आप इंप्रूव करते हो, जैसे ही आप सर्टिफिकेट लेके बाहर निकलते हो, एक हफ्ते बाद, एक महीने बाद आप बैक टू जीरो खड़े हुए होते हो। इस वीडियो के अंदर मैं आपको तीन ऐसी टेक्निक बताता हूँ जो आप इजीली यूज़ करके अपनी इंग्लिश को इंप्रूव कर सकते हो और आपको पैसे भी खर्च नहीं करने पड़ेंगे। Technique number one is record yourself. अपने आप को एक टॉपिक दो, ऑडियो या वीडियो रिकॉर्डिंग के जरिए उस टॉपिक को रिकॉर्ड करो, उसके बाद उस रिकॉर्डिंग को सुनो और जो जो गलतियां कर रहे हो उसको अपने नोटबुक पे लिख लो। फिर दोबारा से रिकॉर्डिंग करो और चेक करो कि क्या ये गलतियां जो आपने पहले की थी वो रिपीट हो रही हैं या नहीं हो रही। इस तरह आप रोज़ाना एक हफ्ता, दो हफ्ता, तीन हफ्ते बाद जब अपनी रिकॉर्डिंग्स को चेक करोगे कि पहली रिकॉर्डिंग और आखिरी रिकॉर्डिंग में क्या फ़र्क आया, तो आप फील करोगे कि आपने बहुत इंप्रूव किया। Be your own teacher, be your own institute. My second advice is watch English videos और इंग्लिश मूवीज़ और इंग्लिश इस्लामिक लेक्चर्स, जो भी आपको पसंद है, जहाँ पर भी आपका इंटरेस्ट है, उसको कहीं ना कहीं इंग्लिश के अंदर सुनो। दो मिनट तीन मिनट पर रोज़ाना सुनो, because listening is very important for your speaking. जितना अच्छा सुनोगे उतना अच्छा बोलोगे, जितना अच्छा पढ़ोगे उतना अच्छा लिखोगे। So try to listen every day. कोई ना कोई दो मिनट तीन मिनट के लिए कुछ ना कुछ इंग्लिश के अंदर देखो और फिर उसको रिपीट करने की कोशिश करो। It it will help you to improve your listening, speaking, pronunciation, accent and everything. और आखिरी एडवाइस ये है कि आप मेरे इस यूट्यूब चैनल को देख के अपनी इंग्लिश को इंप्रूव कर सकते हो। यहाँ पे मैं इंग्लिश लैंग्वेज सिखाता हूँ, अलग अलग टॉपिक्स को, अलग अलग ग्रामर टॉपिक्स को, वोकैबुलरीज को, लैंग्वेज एक्सप्रेशंस को डिस्कस करता हूँ, इंग्लिश में भी उर्दू में भी, जिसको आप रोज़ाना देख के अपनी इंग्लिश को इंप्रूव कर सकते हो। एक और चीज़, आप मुझे वॉइस नोट के जरिए किसी भी टॉपिक के बारे में बात करके मुझे सेंड कर सकते हो। इंग्लिश के अंदर बोलो और मुझे सेंड कर दो। What I will do is I will listen, मैं उसको सुनूंगा और आपको एक अच्छा फीडबैक दे दूंगा कि आपने कहाँ पे गलती की, आप किस तरह उसको इंप्रूव कर सकते हो। इस तरह भी आप मेरे साथ प्रैक्टिस कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी then don't forget to hit the subscribe button. Bye bye.